हेलो दोस्तों, welcome back to the channel. आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं trading के एक ऐसे फीचर के बारे में जिस फीचर का यूज़ करके आप लोग डेली का 1000 से 2000 रुपीज़ अर्न कर सकते हैं। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं Binance के grid trading फीचर के बारे में। grid trading क्या है, कैसे की जाती है और आप लोग grid trading करके डेली का प्रॉफिट कैसे बना सकते हैं। दोस्तों grid trading को समझने से पहले हमें यह समझना होगा कि आखिर इसका यूज़ क्यों किया जाएगा। देखिए दोस्तों, होता क्या है, जब भी हम लोग crypto में ट्रेड करते हैं, किसी कॉइन को बाय करते हैं स्पॉट के अंदर, तो होता क्या है, जब हमने किसी कॉइन के अंदर इन्वेस्ट किया तो वहीं से उसके अंदर हमें डाउनफॉल देखने को मिल जाता है। अक्सर ऐसा ही देखा गया है कि जब भी किसी कॉइन में हम इन्वेस्ट करते हैं तो वहां पर फिर उसमें गिरावट देखने को मिलती है, जिसके चलते हमें लॉस होना शुरू होता है। इसी तरीके से अगर आपने किसी कॉइन को होल्ड करके रखा है और अगर वो कॉइन तेजी से नीचे की तरफ जा रहा है, डाउन जा रहा है, और अगर आप लोगों ने ये सोचा है कि यार ये और डाउन जाएगा, इसके पहले मैं इसको सेल कर देता हूं, तो आप लोग क्या करेंगे, उसको सेल कर देंगे और वहीं से फिर उसमें जो एक जबरदस्त रैली देखने को मिलेगी। तो इन दोनों ही केसों के अंदर कहीं ना कहीं आप लोगों को लॉस होता है और इसी लॉस से बचने के लिए और डेली का एक फिक्स अमाउंट अर्न करने के लिए हम लोग grid trading का यूज करते हैं। इस वीडियो के साथ आप लोग एंड तक का बने रहेगा। इस वीडियो में हम जानेंगे grid trading आखिर की कैसे जाती है। तो अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बाकी दोस्तों इस वीडियो के एंड के अंदर आपके साथ मैं एक एनएफटी प्रोजेक्ट भी शेयर करने वाला हूं, उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि Binance के ऊपर स्पॉट grid trading कैसे की जाती है। दोस्तों अगर आप किसी दूसरे एक्सचेंज का भी यूज़ करते हैं तो डेफिनेटली वहां पर भी आपको स्पॉट grid trading का जो फीचर है वो देखने को मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं कि Binance के ऊपर स्पॉट grid trading कैसे की जाती है। डिस्क्रिप्शन के ऊपर दोस्तों आप लोगों को Binance एक्सचेंज का लिंक मिलेगा, लिंक पर क्लिक करके अपना अकाउंट बना लीजिएगा अगर आपने अकाउंट अभी तक नहीं बनाया Binance पर तो। उसके बाद आपको Binance एप्लीकेशन पर आना है। Binance पर आने के बाद आपको ट्रेड के सेक्शन पर चले जाना है। जैसे कि आप लोग दोस्तों किसी भी Cryptocurrency को स्पॉट के अंदर बाय करते हैं, सेल करते हैं, उसी तरीके से यहाँ पर स्पॉट grid trading, जिसके नाम के अंदर ही आपको स्पॉट नेम देखने को मिल रहा है, इसका मतलब हम एक ऐसे बोट की हेल्प लेंगे जो कि स्पॉट के अंदर crypto को बाय सेल करने में हमारी हेल्प करेगा। दोस्तों यहाँ पर ना स्पॉट पर आने के बाद या ट्रेड के ऊपर आने के बाद आपको यहाँ पर कोई एक ऐसा स्पेसिफिक कॉइन को सिलेक्ट कर लेना है जिसमें आप ट्रेड करना पसंद करते हैं। तो यहाँ पर मैं मैटिक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। आप चाहें तो एडीए हो गया, अपना बिटकॉइन, इथेरियम, किसी भी कॉइन को सिलेक्ट कर सकते हैं, बट एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं मैटिक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले एक चार्ट में दिखाना चाहूँगा कि आखिर grid trading काम कैसे करता है। दोस्तों यहाँ पर हमने जो है मैटिक के वन डे की टाइम फ्रेम को ओपन कर लिया है, जहां पर अगर आप चार्ट को देखें तो आपको समझ आ रहा है कि जो मैटिक है वो दोस्तों एक ही जो है सपोर्ट रेजिस्टेंस के बीच में ट्रेड हो रहा है। अगर मैं आपको इसको बिल्कुल इजी लैंग्वेज में समझाने की कोशिश करूं तो आप जो है इस चार्ट को ध्यान से देखिएगा। तो ये जो grid trading वाला सिस्टम है, ये ये बोट है, ये काम क्या करता है कि दोस्तों आप लोगों के जो लोअर लेवल है वहां पर बाइंग ऑर्डर लगाना शुरू करता है। जैसे उस crypto का प्राइस बढ़ता है तो वो क्या करता है, बोट टॉप के ऊपर जाते ही उस crypto को सेल कर देता है। अगेन वो क्या करता है कि जैसे ही उस मैटिक का प्राइस या crypto का प्राइस नीचे आता है, नीचे आने के साथ अगेन उसमें बाइंग ऑर्डर लगाना शुरू कर देगा। जैसे उसका प्राइस बढ़ेगा तो ऊपर वाले प्राइस पर जाती ऑटोमेटिकली बोट जो है यहाँ पर उस crypto को सेल कर देगा। और जैसे ही अगेन प्राइस नीचे आएगा तो नीचे आते ही वापस खरीद लेगा और प्राइस जैसे ऊपर जाएगा तो ऊपर वाले प्राइस पर जाते ही जो है crypto को सेल कर देगा। तो ये ऑटोमेटिकली दोस्तों जो बोट है वो आपके बाइंग सेलिंग ऑर्डर लगाएगा। आप इसे दो तरीके से यूज कर सकते हैं, वो मैं आपको वीडियो में आगे बताने वाला हूं। दोस्तों जब हम grid trading करते हैं तो वहां पर बोट ऑटोमेटिकली बाइंग सेलिंग के ऑर्डर लगाता जाता है। तो दोस्तों यहां पर अभी आपको समझ आ चुका है कैसे ये बोट काम करता है। अब चलिए ये समझते हैं कि इस बोट को कैसे यूज करना है। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, ट्रेड के सेक्शन पर ही आना है, अपनी मनपसंद crypto को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको राइट साइड में थ्री डॉट के ऊपर चले जाना है। थ्री डॉट पर जाने के साथ ही आपको यहाँ पर grid trading का एक फीचर देखने को मिलेगा। grid trading पर क्लिक कर दो। अब हमने grid trading पर क्लिक किया तो यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन आ चुके हैं, ऑटो का और मैनुअल का। ऑटो का मतलब ये है कि ऑटोमेटिकली यहाँ पर क्या है कि दोस्तों जो बोट है वो आपके बाइंग ऑर्डर लगाता जाएगा और सेलिंग ऑर्डर लगाता जाएगा। ठीक है, ये अपने हिसाब से काम करेगा। लेकिन हम चाहते हैं कि हम इसको पहले ही बता दें कि किस लेवल के ऊपर crypto को खरीदना है, किस लेवल के ऊपर crypto को सेल करना है। तो उसमें क्या होगा कि हमारे बताए अनुसार यहाँ पर बोट जो है बाइंग सेलिंग करना शुरू करेगा। तो यहाँ पर ऑटो का फीचर आप चाहे तो यूज़ कर सकते हैं, बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करता हूँ। तो अब हम बात करते हैं कि मैनुअल फीचर का यूज़ हमें कैसे करना है। मैनुअल पर आने के बाद आपके पास दोस्तों दो ऑप्शन आएंगे, एक अर्थमेटिक का, एक जियोमेट्रिक का। अब अर्थमेटिक का क्या मतलब है, जो भी लोग बेसिक है, जो भी यहाँ पर फर्स्ट टाइम यहाँ पर जो बिगिनर्स जो है grid trading करना चाह रहे हैं, उनके लिए अर्थमेटिक का काफी बेस्ट फीचर रहेगा। जियोमेट्रिक में क्या है कि आपको परसेंट सेलेक्ट करना पड़ता है। तो अगर आप अर्थमेटिक को समझ आते हैं उसके बाद आप जियोमेट्रिक की तरफ यहाँ पर बढ़ सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे अर्थमेटिक के बारे में, ठीक है। तो अर्थमेटिक के अंदर आपसे प्राइस रेंज के बारे में पूछा जाएगा कि लोअर प्राइस और अपर प्राइस एंटर कीजिए। दोस्तों लोअर और अपर प्राइस का मतलब क्या है? लोअर और अपर प्राइस का मतलब ये है कि सपोज कीजिए कि यहाँ पर किसी crypto का ग्राफ इस प्रकार से है, तो वो आपसे ये पूछ रहा है कि ऐसी वैल्यू बताओ लोअर प्राइस जहां पर उस crypto को बाय करना है। तो यहां पर क्या है कि आप लोगों को दोस्तों एक लेवल देख लेना है, किस लेवल के ऊपर आप लोग अपने बाइंग ऑर्डर लगाना चाहते हैं। लोअर प्राइस मतलब बाइंग ऑर्डर और दोस्तों हायर प्राइस मतलब आपके सेलिंग ऑर्डर किस लेवल पर लगाना चाहते हैं। तो आपको क्या करना है, चार्ट को देखना है। चार्ट के अंदर अगर हम देखें वन डे के टाइम फ्रेम पर भी आप देख सकते हैं, शॉर्ट टाइम फ्रेम में भी देख सकते हैं। शॉर्ट टाइम फ्रेम पर देखोगे तो आपको ही बेनिफिट है, क्योंकि शॉर्ट टाइम फ्रेम में क्या है कि आप लोगों को प्रॉफिट यहाँ पर थोड़ा सा जल्दी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें दोस्तों जो प्राइस है वो यहाँ पर अगर हम 0.85 से 0.87 का लेवल देखें तो इसी लेवल के अंदर जो प्राइस है वो काफ़ी टाइम से ट्रेड हो रहा है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं कि हमारी लोअर प्राइस को 0.85 के आसपास सेट कर सकते हैं और हमारी जो अपर प्राइस है उसको 0.87 डॉलर के आसपास सेट कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पर बैक जाएंगे और हमारी लोअर प्राइस को 0.85 पर हमने सेलेक्ट कर दिया और हमारी अपर प्राइस जहां पर हमें सेल करना है crypto को वो हमने यहाँ पर एंटर कर दिया। दोस्तों बिल्कुल आसान लैंग्वेज में अगर हम बात करें तो लोअर प्राइस मतलब जिस रेंज से आप लोग बोट को ये बता रहे हैं कि वहां पर जैसे कॉइन का प्राइस आता है तो मेरे बाइंग ऑर्डर ऑटोमेटिकली लगना शुरू हो जाने चाहिए। और अपर प्राइस का मतलब ये है कि जो crypto आपने लोअर प्राइस पर खरीदी है उन्हें आप किस लेवल के ऊपर सेल करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर बोट को समझा रहे हैं, ठीक है। तो ये दो ऑप्शन है जिनका मतलब अभी आप लोग समझ चुके होंगे। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है हमारे पास ग्रिड्स का। अब दोस्तों ग्रिड्स में क्या है कि आपको ये सिलेक्ट करना होता है कि कितने ग्रिड आप यहाँ पर लेना चाहते हैं। देखिए जितना ज़्यादा आप लोग ग्रिड लेंगे उतना ज़्यादा आपका इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होगा, ठीक है। जितना कम ग्रिड आप लोगे उतना कम इन्वेस्टमेंट से आप लोग grid trading कर सकते हैं। ग्रिड यहाँ पर दोस्तों हम एग्जांपल के लिए टेन लेते हैं, तो मैंने टेन ग्रिड लिया तो यहाँ पर मेरा जो इन्वेस्टमेंट है वो वन ट्वेंटी फाइव डॉलर मुझे बता रहा है, यानी कि मिनिमम वन ट्वेंटी फाइव यूएसडीटी से यहाँ पर मैं ग्रिड में ट्रेड ले सकता हूँ। उसके बाद अगर हम दोस्तों टेन से अगर ग्रिड को कम करते हैं, लाइक मैंने यहाँ पर फाइव किया तो आप मेरा इन्वेस्टमेंट देख सकते हैं, मेरा सेवेंटी टू डॉलर का इन्वेस्टमेंट यहाँ पर हो चुका है, यानी अब मैं कम इन्वेस्टमेंट से ग्रिड में ट्रेड कर सकता हूँ। तो यहाँ पर ग्रिड में क्या है कि वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कितने ज़्यादा आप ग्रिड ले रहे हो, ठीक है। जितने ज़्यादा ग्रिड लोगे उस हिसाब से जो आपके बाइंग और सेलिंग के जो है ऑर्डर लगेंगे, ठीक है। अगर आप कम ग्रिड लेते हो तो आपके यहाँ पर जो बाइंग ऑर्डर है वो यहाँ पर ज़्यादा इन्वेस्टमेंट के लगेंगे। एग्जाम्पल के लिए आप मानिए कि आपने सौ डॉलर यहाँ पर जो है grid trading में इन्वेस्ट किए, आपके ग्रिड जो है वो फाइव आपने लिया, तो इसका मतलब यहाँ पर हर बाइंग ऑर्डर आपकी ट्वेंटी ट्वेंटी यूएसडीटी के लगेंगे टोटल फाइव टाइम्स करके, ठीक है। तो ये इस हिसाब से जो है वर्क करता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ग्रिड सेलेक्ट हो जाने के बाद आपको इन्वेस्टमेंट सेलेक्ट करना है। तो मिनिमम इसने बता दिया कि आप सेवेंटी टू डॉलर इन्वेस्ट कर सकते हो, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं सेवेंटी थ्री डॉलर को एंटर कर देते हैं। और ध्यान रखिएगा जब भी आप स्पॉट grid trading कर रहे हैं ना तो आपके स्पॉट वॉलेट के अंदर यूएसडीटी जरूर से होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट में हमें एडवांस का एक ऑप्शनल फीचर देखने को मिल रहा है। इसमें बताया जा रहा है सबसे पहले ग्रिड ट्रिगर के बारे में। अब ये ग्रिड ट्रिगर क्या है या ट्रिगर प्राइस क्या है, तो दोस्तों अगर मैं जो है इस बोट को डायरेक्टली अभी क्रिएट के ऊपर क्लिक करके ओपन करता हूं तो होगा क्या, जैसे मैं क्रिएट पर क्लिक करूंगा तो मेरी जो grid trading है वो शुरू हो जाएगी। अगर यहां पर मैं ट्रिगर प्राइस एंटर कर देता हूं तो जब वो ट्रिगर प्राइस हिट होगी तभी मेरा यहां पर grid trading यहां पर ओपन होगा। तो आप इसे कुछ इस प्रकार से समझ सकते हैं। अभी मैटिक का प्राइस zero point eight five eight one USDT पर चल रहा है ऊपर, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अगर यहाँ पर मैं ट्रिगर प्राइस के अंदर ज़ीरो पॉइंट एट फाइव यहाँ पर यूएसडीटी डाल देता हूँ और अगर अब मैं क्रिएट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो मेरी grid trading तभी शुरू होगी जब मैटिक का प्राइस 0.8500 यूएसडीटी के ऊपर आएगा। अगर आप चाहती हैं कि स्पेसिफिक वैल्यू के ऊपर मैटिक का प्राइस आएगा तभी हमारी जो grid trading है वो ओपन हो, तो उसके लिए आप ट्रिगर प्राइस यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। तो ये आप अभी समझ चुके हैं इसका भी मतलब। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट हमारे पास ऑप्शन है स्टॉप ट्रिगर का, स्टॉप लॉस और टेक प्रॉफिट। हम लोग फ्यूचर trading की वीडियो में बात कर चुके हैं कि टीपी क्या होता है, एसएल क्या होता है। तो स्टॉप लॉस और टेक प्रॉफिट के बारे में आप जानते हैं कि स्टॉप लॉस कहाँ लगाया जाता है, टीपी कहाँ लगाया जाता है। जब आप स्पॉट के अंदर दोस्तों ट्रेड कर रहे हैं ना, तो वहां पर क्या फ्लक्चुएशन ज़्यादा नहीं होती, तो आप लोगों को स्टॉप लॉस टेक प्रॉफिट लगाने की ज़रूरत नहीं है। बट एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि दोस्तों जब भी हम लोग grid trading करते हैं ना, तो बोट को हमने रेंज दे दी कि 0.85 से 0.87 डॉलर के बीच में ही ट्रेड करना है, कम प्राइस पर खरीदना है, हाई प्राइस पर जाते ही सेल करना है। तो ये बोट क्या इसी रेंज के अंदर काम करेगा। अगर 0.85 के नीचे प्राइस आता है तो बोट का यहाँ पर कोई भी काम नहीं है, बोट यहाँ पर काम करना बंद कर देगा। अगर 0.87 के ऊपर प्राइस आता है तो वहां पर भी बोट का कोई काम नहीं है। बोट को हमने समझा दिया कि इस लेवल से इस लेवल के बीच में काम करना है, तो बोट उसी लेवल के बीच में काम करेगा, ऑटोमेटिकली आपको ये प्रॉफिट जो है जनरेट करके देता रहेगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर उसके बाद नीचे आपको कोई स्पेसिफिक ऑप्शन देखने को नहीं मिलते, बस आपके पास एक क्रिएट का ही ऑप्शन है। अब जैसे ही हम क्रिएट के ऊपर क्लिक करते हैं तो हमारा जो यहाँ पर grid trading है वो लग जाएगा। आप देख सकते हैं स्ट्रेटेजी क्रिएटेड सक्सेसफुली। तो ओके के ऊपर हम क्लिक करते हैं। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी जो grid trading है वो यहाँ पर ओपन हो चुकी है और यहाँ पर आप जो है वर्किंग आपको लिखा हुआ देखने को मिलेगा, यानी आपकी जो grid trading है वो शुरू हो चुकी है। अगर मैटिक का प्राइस अब बढ़ता है तो यहाँ पर आपकी जो है ऑटोमेटिकली क्या सेल के ऑर्डर लगाना शुरू कर देगा। अगर मैटिक का प्राइस हमारी बताई गई लोअर प्राइस पर आता है तो बोट क्या करेगा, उस लेवल से crypto को वो खरीदना शुरू कर देगा और जैसे प्राइस ऊपर जाता है तो उस लेवल पर जाते ही अपनी जो मैटिक के अंदर हमने इन्वेस्ट किया उसको सेल करना शुरू कर देगा। तो ओवरऑल जो प्रॉफिट है आपका वो आपको स्पॉट वॉलेट के अंदर देखने को मिल जाएगा। तो इसी प्रकार से किसी भी कॉइन के अंदर आप लोग grid trading कर सकते हो, डेली बेसिस पर 1000 से 2000 रुपीस अर्न कर सकते हैं। वो डिपेंड करता है कि आप कितना इन्वेस्ट यहाँ पर स्पॉट ग्रिड के अंदर कर रहे हैं। दोस्तों जब भी आप grid trading ओपन करते हैं तो आपका जो प्रॉफिट लॉस है वो यहाँ पर आपको इसी पेज में शो हो जाएगा और यहाँ पर जब भी चाहें आप अपनी ट्रेड को भी बंद कर सकते हैं। तो आपके पास मल्टीपल चॉइस है, आपके पास कोई भी टाइम की बाउंडेशन नहीं है कि आपको एक स्पेसिफिक टाइम तक ही अपनी ट्रेड को ओपन करके रखना है। जब चाहें आप अपनी grid trading को बंद कर सकते हैं। दोस्तों ये तो हमने बात की है अभी कैसे grid trading की जाती है और इसका क्या काम है। अभी हमने शॉर्ट टाइम फ्रेम पर देखा कैसे हमें grid trading के अंदर ट्रेड लेनी है। अगर हम बात करते हैं लॉन्ग टाइम फ्रेम की तो आप चार्ट को वन डे के टाइम फ्रेम पर ओपन करिए, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा कि कौन सा ऐसा लेवल है जहां पर बार बार प्राइस सपोर्ट के ऊपर टच कर रहा है, ठीक है। तो आपको एक सपोर्ट देख लेना है। तो अगर हम चार्ट को देखें तो हमें एक दोस्तों लेवल देखने को मिल रहा है जो कि 0.76 ज़ीरो ज़ीरो USDT का। तो दोस्तों इस लेवल के ऊपर आप लोग अपनी लोअर प्राइस सेट कर सकते हैं मैटिक के अंदर। और अगर हम बात करें हायर के अंदर तो हायर के अंदर आप लोग यहाँ पर 0.85 से 87 की जो प्राइस है वो सेट कर सकते हैं। तो जितना ज़्यादा टाइम फ्रेम रहेगा उतना ज़्यादा प्रॉफिट जो है आपका यहाँ पर बनेगा। शॉर्ट टाइम फ्रेम पर क्या है कि गैप बहुत ज़्यादा कम है, जिसके चलते प्रॉफिट भी काफ़ी कम रहेगा। लेकिन जब हम बात करते हैं लॉन्ग टाइम फ्रेम पर तो वहाँ पर ज़बरदस्त प्रॉफिट grid trading के थ्रू बनाया जा सकता है। और दोस्तों इस वीडियो में हम एक एनएफटी प्रोजेक्ट का रिव्यू शेयर करने वाले हैं, जिसके बारे में ऑलरेडी हम वीडियो के स्टार्टिंग में डिस्कस कर चुके हैं। दोस्तों यहाँ पर हम बात करने वाले हैं एनएफटी ग्रोवर के बारे में, जो कि एक मंकी एनएफटी का कलेक्शन है। अगर हम इसको डीप में देखें तो यहाँ पर क्या है कि दोस्तों जो एनएफटी ग्रोवर है ये 11,111 यूनिक मंकीज हीरोज़ की एनएफटी है, जिसकी सेल जल्द ही Binance के मार्केट प्लेस पर आने वाली है। और आप लोग जानते हैं कोई भी दोस्तों एनएफटी का अगर प्रोजेक्ट है, अगर वो Binance के ऊपर यहाँ पर अपनी सेल लाता है तो उस टाइम पर ज़बरदस्त हाइप हमें देखने को मिलती है। तो इनके अंदर क्या है कि बेसिकली अगर आप इनकी मंकीज़ एनएफटी को खरीद कर होल्ड करते हैं तो डेली बेसिस पर आप वन परसेंट की अर्निंग कर सकते हैं। और साथ ही में रिसेंटली यहाँ पर कॉइन टेलीग्राफ, कॉइन मार्केट कैल जैसी जो वेबसाइट्स हैं, इन्होंने इनके एनएफटी को भी फीचर किया है। चलिए जानते हैं कैसे आप इनके एनएफटी को खरीद सकते हैं। कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, आप अपनी रिस्क के ऊपर ही इन्वेस्ट करेंगे। दोस्तों यहाँ पर इनकी वेबसाइट पर आने के बाद आपको साइनअप का ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे आप साइनअप पर क्लिक करेंगे, सबसे पहले आपको यूज़र नेम, ईमेल डाल देना है, पासवर्ड रख लेना है अपना, उसके साथ आपको फोर डिजिट का अपना पिन रख लेना है जो कि आपके विड्रोवल के टाइम पर काम आएगा। कैप्चा एंटर करके आपको कंप्लीट रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। दोस्तों अकाउंट ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर इस प्रकार का डैशबोर्ड देखने को मिलेगा, जहाँ पर लेफ्ट साइड के अंदर आपको यहाँ पर एनएफटी बाय करने का ऑप्शन है। डैशबोर्ड में आप देख सकते हैं कि आपके अकाउंट में कितना बैलेंस है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाने वाला हूँ कितनी अर्निंग यहाँ पर एक एनएफटी से मुझे हुई है। तो यहाँ पर दोस्तों सिंपल सा अगर आप एनएफटी खरीदना चाहते हो तो बाय एनएफटी पर जा सकते हैं। और यहाँ पर आपको एनएफटी सी मंकीज़ की देखने को मिलेगी, जिनको खरीद कर आप डेली का वन परसेंट अर्न कर सकते हैं। बस आपको होल्ड करके रखना है। और ध्यान रखिएगा किसी भी प्रकार का किसी भी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने से पहले अपना रिसर्च ज़रूर से कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम इस देखें इस एनएफटी को जिसकी वैल्यू मिनिमम हंड्रेड डॉलर से वन फिफ्टी डॉलर के आसपास है, तो इजीली यहाँ पर आप जो अपना पेमेंट मेथड सेलेक्ट करके अमाउंट मिनिमम डालकर इसे बाय कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें कि एनएफटी यहाँ पर आपको शो कहाँ पर होगी, तो यूआर टोकन्स पे जाकर जो एनएफटीज आपने खरीदी होगी वो आपको शो हो जाएगी। कितना आप लोगों ने एनएफटी से प्रॉफिट्स बनाया डेली बेसिस पर वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। और जो भी प्रॉफिट है उसको आप लोग विड्रॉ कैसे करेंगे, विड्रॉ करने के लिए आपको डैशबोर्ड पर आना है। जो भी आपका प्रॉफिट होगा सिंपल से आप विड्रॉ पर जाकर यहाँ पर जो भी करेंसी है आपके पास उसको सेलेक्ट करके अपना एड्रेस यहाँ पर आपको सेटिंग में जाकर डाल देना है और वैल्यू डालकर सिंपल सा विड्रॉ पे क्लिक कर देना और जो भी आपके यहाँ पर प्रॉफिट है वो विड्रॉ हो जाएगा। चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया डेफिनेटली हम तरफ से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।